नमस्कार, विजन आईएएस के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। इस अंक की सबसे पहली खबर पर्यावरण से संबंधित है। हाल ही में सरकार ने आर्कटिक नीति का प्रारूप तैयार किया है। इस प्रारूप नीति का उद्देश्य ये सुनिश्चित करना है कि आर्कटिक संसाधनों का उपयोग संधारणीय रूप से और आर्कटिक परिषद जैसे निकायों द्वारा तैयार की गई नीतियों के अनुरूप होना चाहिए। ये आर्कटिक क्षेत्र में भारतीय पहुँच को बढ़ाने के लिए क्षमता निर्माण पर भी ध्यान केंद्रित करेगा। भारत की आर्कटिक नीति पाँच स्तंभों पर आधारित होगी, जो है विज्ञान और अनुसंधान, आर्थिक और मानव विकास सहयोग, परिवहन और संपर्क, शासन और अंतर्राष्ट्रीय सहयोग तथा राष्ट्रीय क्षमता निर्माण। आइए अब भारत के लिए आर्कटिक के महत्व को जानते हैं। पृथ्वी के वायुमंडलीय, समुद्री संबंधी और जैव रासायनिक चक्रों पर आर्कटिक प्रभाव भारत को भी प्रभावित करेगा। इसके कारण राष्ट्रीय विकास, आर्थिक सुरक्षा, जल सुरक्षा आदि जैसे महत्वपूर्ण पहलुओं के प्रभावित होने की आशंका है। आर्कटिक अनुसंधान से हिमालय के हिमनदों के पिघलने की दर का अध्ययन करने में सहायता प्राप्त होगी। इसके अलावा खनिज, तेल और गैस भंडार से समृद्ध आर्कटिक क्षेत्र में भारत की रुचि है। आइए अब जानते हैं आर्कटिक क्षेत्र के बारे में। ये उत्तरी गोलार्ध में छियासठ डिग्री चौंतीस मिनट उत्तरी अक्षांश से आगे आर्कटिक वृत्त के ऊपर के क्षेत्र को दर्शाता है। इस क्षेत्र के केंद्र में उत्तरी ध्रुव है और आर्कटिक महासागर इसमें शामिल है। इस महासागर का अधिकांश भाग पाँच आर्कटिक तटीय राष्ट्रों कनाडा, डेनमार्क, नॉर्वे, रूस और संयुक्त राज्य अमेरिका के अलास्का के अधिकार क्षेत्र में आता है। यदि आर्कटिक परिषद की बात करें तो ये आर्कटिक क्षेत्र में सहयोग के लिए एक उच्च स्तरीय अंतर सरकारी मंच है। इसे पर्यावरण संरक्षण और सतत विकास के दोहरे उद्देश्य के साथ स्थापित किया गया था। इसमें आठ सदस्य राष्ट्र, स्थायी प्रतिभागी और पर्यवेक्षक शामिल हैं। कनाडा, डेनमार्क, फिनलैंड, रूस, संयुक्त राज्य अमेरिका, आइसलैंड, नॉर्वे और स्वीडन इसके सदस्य राष्ट्र हैं। भारत वर्ष 2013 में इसका एक पर्यवेक्षक सदस्य बना था। अगली खबर ऊर्जा क्षेत्र से संबंधित है। हाल ही में भारत ने दक्षिण एशिया में ऊर्जा सुरक्षा के लिए एक उच्च स्तरीय समूह स्थापित किया है। ये सूचना प्रसारित हो रही है कि भारत ने विदेश मंत्रालय के एक थिंक टैंक विकासशील देशों की अनुसंधान एवं सूचना प्रणाली के तहत एक South Asia group for energy की स्थापना की है। इसका उद्देश्य द्विपक्षीय, उपक्षेत्रीय और क्षेत्रीय आधार पर परस्पर समझ और सहयोग के माध्यम से ऊर्जा अवसंरचना के इष्टतम विकास को प्राप्त करना है। आइए अब भारत के लिए इसका महत्व जानते हैं। इससे पड़ोसी देशों को विकेंद्रीकृत ऊर्जा समाधान प्रदान होगी। इसके साथ पीढ़ीगत परिसंपत्ति के उपयोग में सुधार के द्वारा अधिक से अधिक सहयोग प्राप्त होगा। ये दक्षिण एशियाई क्षेत्र में ऊर्जा की प्रति व्यक्ति खपत को बढ़ाने के लिए इष्टतम समाधान विकसित कर सकता है। ये जलवायु परिवर्तन संबंधी चिंताओं के निवारण में भी सहायता कर सकता है। दक्षिण एशियाई क्षेत्र में चीन के बढ़ते प्रभाव को भी नियंत्रित कर सकता है। आइए अब क्षेत्रीय ऊर्जा सहयोग की दिशा में भारत के प्रयासों को जानते हैं।
One sun, one world, one grid का प्रथम चरण मध्य पूर्व, दक्षिण एशिया, दक्षिण पूर्व एशिया से संबंधित है। One sun, one world, one grid का उद्देश्य सौर ऊर्जा को स्थानांतरित करने के लिए एक सामान्य ग्रिड के माध्यम से 140 देशों को जोड़ना है। सीमा पार विद्युत व्यापार विनिमय 2019 के तहत भारत और पड़ोसी देशों के बीच विद्युत के क्रय और विक्रय की अनुमति होगी। भारत वर्तमान में नेपाल और भूटान में पेट्रोलियम उत्पादों की लगभग संपूर्ण मांग की आपूर्ति करता है। अगली खबर सूचना एवं प्रौद्योगिकी से संबंधित है। डार्क वेब पर 100 मिलियन क्रेडिट और डेबिट कार्ड धारकों का डेटा लीक हुआ। एक सूचना के अनुसार भुगतान संबंधित डेटा बेंगलुरु स्थित डिजिटल भुगतान प्लेटफॉर्म जसपे से लिया गया था और अब इसे डार्क वेब पर बिक्री के लिए प्रस्तुत किया गया है। आइए आप डार्क नेट या डार्क वेब के बारे में समझते हैं। डार्क नेट या डार्क वेब इंटरनेट पर एनक्रिप्टेड नेटवर्क है। इस नेटवर्क तक गूगल, याहू या बिंग जैसे सर्च इंजनों द्वारा नहीं पहुंचा जा सकता है। इसकी सामग्री एनक्रिप्टेड होती है, जिस तक केवल टोर यानी द अनियन राउटर या I two P invisible internet project जैसे विशेष सॉफ्टवेयर का उपयोग करके ही पहुंचा जा सकता है। ये लोगों की अनामिकता और गोपनीयता को बनाए रखने और उनके विचारों को स्वतंत्र रूप से व्यक्त करने में सहायता करता है। आपको बता दें कि डार्क वेब का अवैध गतिविधियों जैसे कि मादक पदार्थों की तस्करी, हथियारों के अवैध व्यापार, आतंकवादियों द्वारा संचार के लिए अधिकतर प्रयोग किया जाता है, क्योंकि ये वेबसाइटें सामान्य तौर पर सरकार की निगरानी से दूर होती हैं। डार्क वेब के विरुद्ध भारत में कई कदम उठाए गए हैं, जैसे केंद्र सरकार ने सभी कानून प्रवर्तन एजेंसियों को डेटा और मेटा डेटा के विदेशी स्रोतों आधारित सामग्री प्रदाताओं पर नियंत्रण रखने का निर्देश दिया है। केरल पुलिस ने साइबर डोम परियोजना के तहत एक विशेष डार्कनेट लैब स्थापित की है। अगली खबर अंतर्राष्ट्रीय संबंधों पर आधारित है। अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी ने ईरान द्वारा यूरेनियम संवर्धन संबंधी गतिविधि आरंभ करने की पुष्टि की है। संयुक्त राष्ट्र के परमाणु प्रहरी यानी अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी ने पुष्टि की है कि ईरान के फोर्डो संयंत्र में 20 प्रतिशत शुद्धता तक यूरेनियम का संवर्धन करने की योजना है। यह कदम ईरान के परमाणु संवर्धन कार्यक्रम को वर्ष 2015 से पूर्व के स्तर पर ले जाएगा, जब इसने P five plus one देशों के साथ संयुक्त व्यापक कार्य योजना में प्रवेश किया था। संवर्धित यूरेनियम का उपयोग रिएक्टर ईंधन और परमाणु बम बनाने के लिए किया जा सकता है। हथियार बनाने के लिए 90 प्रतिशत शुद्ध यूरेनियम की आवश्यकता होती है। अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में परमाणु प्रौद्योगिकियों के सुरक्षित, संरक्षित और शांतिपूर्ण उपयोग को बढ़ावा देने के लिए स्थापित किया गया था। परमाणु अप्रसार संधि और परमाणु हथियारों के प्रसार के विरुद्ध अन्य संधियों के अंतर्गत अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी परमाणु निरीक्षणालय के रूप में कार्य करता है। कुछ देशों में अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी समझौतों के तहत सुरक्षा उपायों को लागू करता है। ये समझौते केवल परमाणु सामग्री, सुविधाओं, उपकरणों या समझौतों में निर्दिष्ट सामग्री पर लागू होते हैं।
भारत में भी इन रक्षोपायों को अपनाया गया है, जिसमें भारत के साथ सुरक्षा उपायों में निरीक्षकों के पदनाम, वीजा और संचार प्रणालियां शामिल हैं। हाल ही में भारत ने ये निर्णय लिया है कि केवल उन्हीं रिएक्टर्स को आईएईए के रक्षोपायों के अंतर्गत लाया जाएगा जिनका ये आकलन किया गया हो कि इन रिएक्टर्स में विदेशों से आयातित यूरेनियम का उपयोग किया जा रहा है। अगली खबर पीएम आशा से संबंधित है। गतिरोध को समाप्त करने के लिए सरकार द्वारा पीएम आशा में चावल, गेहूं को शामिल किया जा सकता है। केंद्र सरकार किसानों के साथ गतिरोध को समाप्त करने के लिए प्रधानमंत्री अन्नदाता आय संरक्षण अभियान पीएम आशा में धान और गेहूं को शामिल करने जैसे विभिन्न विकल्पों पर विचार कर रही है। पीएम आशा में शामिल करने से धान और गेहूं मूल्य न्यूनता भुगतान योजना का लाभ उठाने के लिए पात्र हो जाएंगे। पीएम आशा के बारे में बात करें तो इसका उद्देश्य किसानों को उनकी उपज के लाभकारी मूल्य सुनिश्चित करना है। पीएम आशा योजना के तीन घटक हैं, जिसमें पहला है मूल्य समर्थन योजना। इसके तहत केंद्रीय नोडल एजेंसियों द्वारा दलहन, तिलहन और खोपरा की भौतिक खरीद की जाएगी। और दूसरा है मूल्य न्यूनता भुगतान योजना पीडीपीएस। ये उन सभी तिलहनों को समाहित करने के लिए प्रस्तावित है जिनके लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य अधिसूचित किया गया है। इसके अंतर्गत पूर्व पंजीकृत किसानों को एमएसपी और विक्रय या वास्तविक बाजार मूल्य के बीच के अंतर का भुगतान किया जाएगा। इसमें फसलों की कोई भौतिक खरीद शामिल नहीं है। निजी खरीद और स्टॉकिस्ट पायलट योजना। तिलहन के मामले में राज्यों के पास चुनिंदा जिलों में पीपीएसएस को अपनाने का विकल्प होता है। इसके तहत कोई निजी प्रतिभागी बाजार मूल्य के एमएसपी से कम हो जाने पर एमएसपी पर फसलों की खरीद कर सकता है। आइए अब नजर डालते हैं कुछ संक्षिप्त किंतु महत्वपूर्ण खबरों पर। बैंक निवेश कंपनी। सरकार सार्वजनिक क्षेत्र के सभी बैंकों के लिए एक धारक कंपनी यानी बीआईसी स्थापित करने की योजना बना रही है। वर्ष 2014 में बीआईसी को पीजे नायक समिति द्वारा बैंकों के बोर्ड के अभिशासन की समीक्षा करने के लिए प्रस्तुत किया गया था। बीआईसी द्वारा स्वतंत्र रूप से सरकार के हस्तक्षेप के बिना सभी बैंकों को नियंत्रित किया जाएगा। इसके द्वारा ये सुनिश्चित करने में सहायता प्रदान की जाएगी कि इन बैंकों में सरकार की हिस्सेदारी को रणनीतिक रूप से कम करके इक्यावन प्रतिशत तक किया जाए। लघु वित्त बैंक। कई लघु वित्त बैंकों जो अपने प्रारंभिक सार्वजनिक प्रस्ताव का शुभारंभ करने की तैयारी कर रहे हैं, अपनी सूचीबद्धता की समय सीमा में विस्तार पाने की अपेक्षा कर रहे हैं। भारतीय रिजर्व बैंक के दिशा निर्देशों के अनुसार जब लघु वित्त बैंक की नेटवर्थ 500 करोड़ रुपए हो जाती है तो इसे तीन वर्षों के भीतर सूचीबद्ध कराना अनिवार्य होता है। लघु वित्त बैंकों का उद्देश्य उच्च प्रौद्योगिकी, निम्न लागत परिचालनों के माध्यम से बचत के प्रावधान और लघु व्यवसाय इकाइयों, लघु एवं सीमांत किसानों, सूक्ष्म एवं लघु उद्योगों और अन्य असंगठित क्षेत्र की इकाइयों को ऋण की आपूर्ति द्वारा वित्तीय समावेशन को आगे बढ़ाना है। लघु वित्त बैंकों को नचिकेत मोर समिति द्वारा प्रस्तावित किया गया था।
सागरमाला जल विमान सेवाएँ। पत्तन, पोत परिवहन और जलमार्ग मंत्रालय द्वारा एयरलाइन परिचालकों के सहयोग से दिल्ली से अयोध्या सहित कई मार्गों पर जल विमान सेवा लॉन्च करने की प्रक्रिया प्रारंभ की जा रही है। इस परियोजना का निष्पादन और कार्यान्वयन सागरमाला विकास कंपनी लिमिटेड के माध्यम से किया जाएगा। ये कंपनी पत्तन, पोत परिवहन और जलमार्ग मंत्रालय के प्रशासनिक नियंत्रण में कार्यरत है। इस परियोजना का काफी महत्व होगा। इससे दूरस्थ स्थानों तक संपर्क और सुगमता प्रदान की जा सकेगी। यात्रा के समय की बचत करना, स्थानीय तौर पर कम दूरी, विशेषकर पर्वतीय क्षेत्रों में और नदियों तथा झीलों के आर पार की यात्रा को बढ़ावा देना। इसके अलावा ये पर्यटन और व्यावसायिक गतिविधियों को भी प्रोत्साहित करेगी। अंटार्कटिका में 40वें भारतीय वैज्ञानिक अभियान का शुभारंभ। इस अभियान का मुख्य उद्देश्य जलवायु परिवर्तन, भूविज्ञान और महासागर पर्यवेक्षण के लिए संचालित वैज्ञानिक परियोजनाओं का समर्थन करना, भोजन, ईंधन आदि की पुनः आपूर्ति करना और शीतकालीन दल की वापसी को पूर्ण करना है। भारतीय अंटार्कटिक अभियान वर्ष 1981 में आरंभ हुआ था। भारतीय अंटार्कटिका कार्यक्रम ने अंटार्कटिका में तीन स्थायी अनुसंधान बेस स्टेशनों का निर्माण किया है, जिनके नाम हैं दक्षिण गंगोत्री, मैत्री और भारती। वर्तमान में अंटार्कटिका में भारत के दो अनुसंधान स्टेशन मैत्री और भारती परिचालन में हैं। राष्ट्रीय ध्रुवीय और समुद्री अनुसंधान केंद्र एनसीपीओआर गोवा संपूर्ण भारतीय अंटार्कटिका कार्यक्रम का प्रबंधन करने के लिए उत्तरदायी है। वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान परिषद, राष्ट्रीय भौतिक प्रयोगशाला सीएसआईआर एनपीएल। हाल ही में सीएसआईआर एनपीएल ने अपना पचहत्तरवां स्थापना दिवस मनाया। राष्ट्रीय भौतिक प्रयोगशाला सीएसआईआर के तहत स्थापित शुरुआती राष्ट्रीय प्रयोगशालाओं में से एक है। इसका मुख्य उद्देश्य देश में विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के समग्र विकास के लिए उन्नत भौतिकी आधारित अनुसंधान और विकास को सुदृढ़ करना है। सीएसआईआर एनपीएल देश का राष्ट्रीय मापिकी संस्थान है। इसे बाट और माप मानक अधिनियम 1956 के अधीनस्थ विधानों के तहत अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली पर आधारित भौतिक मापों की इकाइयों को निर्धारित करने के लिए अधिदेशित किया गया है। भारतीय पेंगोलिन। ओडिशा वन विभाग ने पेंगोलिन के अवैध शिकार और व्यापार की जाँच करने के लिए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स की सख्त निगरानी पर बल दिया है। पेंगोलिन दंत रहित और निशाचर जीव होते हैं जो बिल में रहते हैं। ये जीव मुख्य रूप से चींटियों और दीमकों का भक्षण करते हैं। ये बांग्लादेश, भारत, पाकिस्तान और श्रीलंका में पाए जाते हैं। इन्हें स्थानीय उपभोग्य उपयोग और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, उसके मांस आदि के लिए आखेट और अवैध शिकार से खतरा है। भारतीय पेंगोलिन और चीनी पेंगोलिन दोनों भारत में पाए जाते हैं। दोनों ही पेंगोलिन को वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 के भाग एक के तहत अनुसूची एक में सूचीबद्ध किया गया है। भारतीय पेंगोलिन के लिए आईयूसीएन स्थिति एंडेंजर्ड है।
बर्ड फ्लू या एवियन इन्फ्लुएंजा। हाल ही में केरल के कुछ जिलों में बतखों में बर्ड फ्लू के मामले दर्ज किए गए हैं। बर्ड फ्लू को एवियन इन्फ्लुएंजा भी कहा जाता है। ये एक विषाणुजनित और संक्रामक रोग है। ये एक पक्षी से अन्य पक्षियों और जानवरों तक प्रसारित हो सकता है। H5N1 bird flu का सबसे सामान्य रूप है। यद्यपि सभी एवियन इन्फ्लुएंजा विषाणु मनुष्यों में रोग के लिए उत्तरदायी नहीं होते हैं, लेकिन फिर भी कुछ मनुष्यों को संक्रमित कर सकते हैं और गंभीर रोग का कारण बन सकते हैं। इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित दूरी बनाए रखिए, मास्क पहनिए। नमस्कार।